सुक्रवार को उत्तर प्यदेश के गन्ना विकास मंत्री संभल पहुंचे जहां उन्होंने सबसे पहले गेस्ट हाउस में अधिकारियों एवं पार्टी करताओं से वारता के बाद वह संभल के मलीन बस्ति का नीरिक्षिन करने पहुंचे जहां पर अपनी समस्याओं को लेकर संभल के बरिली सराई के कुछ अस्थानिय निवासी गन्ना विकास मंत्री के पहुंच गया जहां उन्होंने मंत्री को एक ग्यापन सौपा ग्यापन में उन्होंने मांग रखी की बरिली सराई में पासी समाज के लोग रहते हैं लेकिन उनका संभल तहसील में जाती प्रमा पत्र बनाने को लेकर मंत्री को ग्यापन सो पता हमारा जाती प्रमान पत्र ना होने के कारण हमारे बच्चों की सिक्षा में काफी दिक्कते होती हैं उनका दाखिला नहीं हो पाता सरकारी नौकरी में भी हमको काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है यूपी के कई अन्य जनपदों में पासी जाती का जाती प्रमान पत्र बनाया जा रहा है। इतना ही नहीं संभल की भी अन्य तहसीलों में पासी जाती का जाती प्रमान पत्र बनता है। लेकिन संभल तहसील में नहीं बनाया जाता। उन्होंने शाशन प्रसासन से मांग करते हुए मांग करी कि सं समाज के लोगों का जाती प्रमान पत्र बन सके इस तरान इस समाज से जुरे बड़ी संख्या में लोग मंत्री के पास ग्यापन लेकर पहुंचे समाज के लिए इतना जोड दे रही है उसमें सबसे जादा बंचीत रहते हैं नहीं वो पड़ पाते हैं और सरकारी नौकरियों के आवाब में जहां भी जाते हैं सर्टिविट मांगते हैं वो भी नहीं मिल पाते हैं दिक्कत हैं सम्बल तैसिल में हैं जारी नहीं हो रहे हैं वो बना करते हैं कि जारी नहीं हो रहे हैं आगे सत्यापन नहीं करते हैं कुछ नहीं करते हैं प्रसंसे ही मांग करते हैं कि हमारी जादी का सत्यापन कराया जाए और सम्बल तैसिल में जारी कराया जाए मंत्री से बहुत अच्छा हमें सुजाब मिला उन्होंने डीम साहब और एजडिम साहब को आदिश करने के लिए बोला है हम सोचते हैं कि हमें जल्दी से अच्छी खुशकब्दी मिले और संबल जिला तहसिल में पासी के सट्विट जा रही हो